जब भी हमारे पास कुछ पेड़ पौधे होते हैं ना तो इनके आसपास ये snails ज़रूर मिल जाते हैं, क्योंकि पेड़ पौधे ही इनका खाना है ना। अब ये कहाँ जाएंगे, इन्हीं के आसपास रहेंगे ना। पर ख़ास तौर पे ये बरसात के सीज़न में बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, क्योंकि जहाँ जितनी नमी होती है उतने ही ज़्यादा ये पैदा होते हैं snails. जब हमारे गमलों की मिट्टी सूखी होती है तो snails ये दूर दूर तक नज़र नहीं आएंगे, पर जब मिट्टी में हमारी नमी होती है, लगातार नमी होती है, तो ये खूब सारे snails भी इधर उधर दौड़ते भागते नज़र आ ही जाते हैं। और अगर बात हो रही होती बरसात की तो फिर कहना ही क्या, भाई बरसात का मौसम है तो नमी तो रहेगी ही। साथ ही साथ ये जो इंडोर plants होते हैं तो इनमें नमी हमारे रहती है, तो ये इन्हीं को ठिकाना बनाते हैं snails. लगभग दो साल पहले एक video मैंने आपसे शेयर किया था जहां पर एक ऐसी ड्रिंक बताई थी जो हमारे इन snails को नहीं पसंद है। एक्चुअली बनाई नहीं थी, बन के इस जगह पे रख गई थी जहां पर मेरे एक गमले में बहुत सारे snails थे। और जब इस ड्रिंक में बहुत सारे snails गिर के मरने शुरू हुए तो पता चला कि इस गमले में तो बहुत सारे snails हैं, और तभी पता चला कि ये ड्रिंक इन snails को बिल्कुल भी नहीं भाती है। और मैंने आपसे video शेयर किया था। बहुत ज़्यादा होंगे, आप बहुत ज़्यादा परेशान हैं तो ही इस ड्रिंक की ज़रूरत पड़ेगी। तब से लेके आज तक मैंने कोई ड्रिंक नहीं बनाई है, उसी टाइम पे आपसे video शेयर किया था। आप चाहें तो वो video देख सकते हैं, लिंक मैं शेयर कर दूंगी। आज देखते हैं कि आज क्या नया है। नमस्कार, Wasty Besty पर आप सभी का ढेर सारा स्वागत एक बहुत ही सिंपल सी Trick के साथ। देखिए, जैसा कि मैंने एक बार नहीं कई बार आपको बताया कि ये snails या slugs या जो भी कीड़े मकोड़े हैं सब कुछ हमारे इसी इन्वायरमेंट का हिस्सा हैं, कुछ ना कुछ तो खाएंगे। तो सिर्फ इनकी वजह से आपको कोई भी कीटनाशक डालने की ज़रूरत नहीं होती है। पर हाँ, कुछ आपके पास गिने चुने पौधे हैं, कुछ गिने चुने पत्ते हैं, तो ऑब्वियसली आप इनसे छुटकारा पाना चाहेंगे, क्योंकि ये पत्ते इतनी स्पीड में खाते हैं ना कि आपके यहाँ अगर बहुत कम पेड़ पौधे हैं और इन्होंने अपना ठिकाना बना लिया तो उन पेड़ पौधों को चट करते इनको टाइम नहीं लगेगा। पेड़ पौधे इन the sense नरम नरम जो भी आपकी नाजुक पत्तियों वाले पौधे होते हैं ना, उन्हीं को ये अपना भोजन बनाते हैं। तो अभी बरसात के सीज़न में फिर से आप इनसे परेशान होंगे, तो आज आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ख़ास Trick इनको पकड़ने की। देखिए, ये गमला है, मान लीजिए कि जिस गमले में आपको डाउट है कि उसमें snails हैं तो उसके ऊपर कोई आप डिस्पोजल रख दीजिए, गमले के ऊपर यानी कि मिट्टी की सतह के ऊपर। नमी पाके क्या होंगे, ये इस तरह से उस जो भी आपने पॉट रखा, ये मेरा बोल है, आप कोई डिस्पोजल कंटेनर रख दीजिए, कुछ भी रख दीजिए, तो उसकी पेंदी में ज़रूर चिपक जाएंगे।
और आपके जिस भी गमले में है ना, तो धीरे धीरे करके आप जब देखेंगे तो डेली इसमें अगर एक दो पकड़ में आएंगे तो आप छुटकारा पा सकते हैं। ये देखिए, एक बोल में मेरे चिपका था, अभी आज सुबह का सीन मैं दिखा रही हूँ। इस तरह से कई बार मैं हर दूसरे दिन मैं देखती हूँ तो दो चार मेरी पकड़ में आ जाते हैं। एक ये डिस्पोजल डिब्बा रखा हुआ है, यहाँ पर लगी है टर्टल वाइन, और ये भी मैंने गमले के ऊपर रख दिया था। तो देखिए इस डिस्पोजल की पेंदी में एक स्नेल और आप देख रहे होंगे, है ना। मिट्टी में, चूँकि ये मिट्टी के अंदर कभी नहीं रहते, मिट्टी के सतह के ऊपर रहते हैं और वहीं से ये अपनी पत्तियों को खाते हैं। तो मिट्टी में नमी, बहुत ज़्यादा नमी होगी तो भी ये नहीं दिखेंगे, बहुत ज़्यादा सूखा होगा तो भी नहीं दिखेंगे, यानी कि बीच बीच का इन्वायरमेंट इनको पसंद होता है। बस ये जब पेंदी में चिपक गए तो वहाँ से पेंदी से आप झड़ाइए और इनको किसी ऐसी जगह पे फेंक दीजिए जहाँ पर और कुछ पत्ते वत्ते पड़े हों, जिससे कि अपना ये खाते रहें। मारने की ज़रूरत नहीं है, मैं नहीं मारती हूँ, बस जो ड्रिंक एक बार गलती से बन गई थी वही आपसे शेयर करी थी। आप चाहें तो इनके लिए वो ड्रिंक बना सकते हैं, वीडियो में शेयर कर दूँगी। पर मैं तो कहूँगी कि अगर दो चार छः पत्ते खा भी लेंगे आपके garden के तो कोई नुकसान नहीं होना है। मैनुअली आप चेक करते रहेंगे तो रोज़ के रोज़ एक दो चार जो भी आपकी पकड़ में आएंगे तो फेंकते रहेंगे, तो आपको कोई समस्या नहीं होगी। तो अब बरसात आएगी, स्नेल से घबराना नहीं है, इस तरह से आप इनको मैनुअली पकड़ के फेंक सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो क्या करना है, लाइक करना है, और जो भी अपने भाई बहन इन स्नेल से परेशान है उनको वीडियो शेयर कर देना है। चैनल का हिस्सा बनना है तो घंटी बजानी है, ऑल के बटन के साथ में बजानी है, जिससे कि सारे के सारे नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच सकें और आप भी स्नेल से छुटकारा पा सकें। धन्यवाद।